हेज गाइज गुड इवनिंग आस दिन भर मैंने डीप क्लीनिंग किये कल एसी लगा था वो उसकी वज़े से पूरा रूम गंदा हो गया था अभी शाम को बज गए साड़े पांच तो आज कुछ खास लंच भी नहीं बनाया था आलू, मतर, टमाटर की सबजी बना रही हूं रस्य वाली सबजी कोकर में बनाऊंगी फटा पट बन जाती है और असका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है अजू आई आए दो दिन से बाहर रखी थी फिकल राख को मैंने फ्रिज में रखा है इस मलायी से भें घी निकालूगी और रूखकों व्यूभण मलाई में कुछ भी नहीं पड़ा, दही बगरा कुछ भी नहीं है, अनली ये मलाई है, चम्मच की हेल्प से इसको एक तरफ ऐसे चलाते रहेंगे, तो ये अपने आख, मक्खा छोड़ देगा, इसमें से पहले मक्खा निकलेगा, फिर इसको पका लेंगे, तो गी निकलाएग सबजी भी हो गई है, इसको पड़ा कर देते हैं, ये टाइट होने लगा है, जब मक्खा निकलने का टाइम आता है, तब ये थोड़ा टाइट हो जाता है, और फिर बिल्कुल लाइट हो जाता है, तो अभी ये चलाने में बहुत मेनद आपना है, लगा है, ये टाइट होने है, शीटी देज ले लगा है, इसको रेको दीने में का देते हैं, ये अचलका होने है, इसमेसे रूच छोलने लगा है, अब इसको बस चलाते रहेंगे, और जब भी अलग से दिखने लगेगा, तब फिर इसको ये चल्दी की है, उसे चांग लेंगे, अबस्टेश सेहरे लाइտ〜 अबस्टेशा करते हैं, जे उसको खोने हैं, अबस्टेश की है, कर दो कर दो कर दो